Assalamualaikum Viewers C++ के 8 वीडियो लेक्चर के साथ मैं आपका ओश मदसिर आजर हूँ आज के लेक्चर में हमारा टॉपिक होगा Switch Statement उससे पहले एक If-Als-If का एक प्रोग्राम डिसकस करेंगे फिर हम Switch पे थोड़ा सा काम करेंगे तो Developer C++ को मैंने उपन किया Number Sign Include Iostream.H Number Sign Include Conium.H Main GetCh मैं एक Variable Declare करवाता हूँ Suppose Int A इसकी मैं यूजर से Value Get करवाता हूँ कि See Out Enter the The Value of A और C in A अब मैं इसमें देखता हूँ Condition लगाता हूँ कि अगर जो यूजर से Value Get की है अगर वो A जो है वो Greater Than 80 हो तो C Out हो जाए Your Grade is A A Plus A Plus Grade है यह आपका Suppose और अगर Else If A Less Than Greater Than Ñजर इक्वर्ट इक्वर्ट के साथ बीच सेवन्टी लगा रेटे हैं 70 हो तो C out आपका grade है A B, suppose B, इधर हम A कर देते हैं else if A greater than equal to 60 C, तो हम इसे कर देते हैं, आपका grade C out C इसी चीज को मैं copy कर लेता हूँ दो, एक दफ़ा, दो दफ़ा मैंने paste कर लिया greater than equal to 60 हो, 50 हो तो इसका, आपका grade हो, जी, D और अगर less than 50 हो A less than 50 हो तो अब fail हो, तो अब fail हो, यूजर तो C out हो, रॉंग, रॉंग वैल्यू ये लेजी, इसको अब हम combine करते हैं, F9 से if, as if, no error, F10 से हमने run किया इसको अब मैं इदर value देता हूँ, suppose मैंने 70 एंटर किया तो उसने कहा जी आपका grade B है अगर मैं दोबारा इसे F10 से run करता हूँ, तो मैं इदर 80 एंटर करता हूँ, तो वो कहता है, आपका grade A है तो, ये program था, अब हम switch structure की दरफ चलते हैं